गुरुरुम्रिंग आर अफियो इस चानल में आपका स्वागत है इसले वीडियो में मैंने अल्टिनेटर के बताया था अल्टिनेटर अल्टिनेटर थोड़ा समय के बताना चाहता हूं अल्टिनेटर वर डिवाइस है मेकेनिकल एनर्जी को एलेक्ट्रिक एनर्जी में बदलता है यह वीडियो देखने के लिए मास्टर माइन तिपल एस में जाकर लागिंग करेंगे उसके बाद सर्क्राइबर कर लेजिए अगला वैडियो देखना चाहते हैं तो स्रक्राइब जरूर कर लेजिए चले मैं आज मैं आपको गाड़ी चाहे टू बिलर हो चाहे धिलर बिलर हो चाहे फोर बिलर हो इनके बारें बताऊंगा तो गाड़ी जानते हैं कि फ्यूल चलता है अलेक्टिक चलता है प्रंतु गाड़ी को कैसे स्टार्ट किया जाए गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए हम तीन तरकत टेक्निक और पीड़ों रिखिर चाहिए के द्वारा जो फ्रोग करें जाते हैं दूसरा है कि हांडिल कर दौरा ऊहन डंडम होता है तिसरा है धक्क अपली ये थ्री विपला में प्रोग किरेंडर लिट रही टक्टर हुआ टेंपू हुआ जीप हुआ आध्र फ्रोग करता है गारी सुचास होती है पर उस समय इस्टार करने में बहुत मेहनत किया जाता है पसीना हो जाता था पर आंतो गारी स्टार होता था पर आयसा क्या किया जाए जिसकी सहायता से हम जो मेहनत करते थे समय लगाते थे इस्टार करते समय दका प्लेज टेया है उसमें रिक्स होता था इन सबसे बचने के लिए ऐसा क्या वह है सेल्प स्टार्टर क्या है क्यों प्रियोग क्या है इस एक वह आपको सेल्प स्टार्टर का बताएं जो इलेक्टिक एनर्जी को में बदलती है क्रंट नंबर जैसे कि मांच लिए बैटरी को ब्रैटरी के द्वारा शेल्प स्टार्टर में पहुंच कर और प्रेमियम अब फ्राइविल गेयर के मात्यम होकर टच होकर टच होकर 10 सेकंद लिखर 40 सेकंद या एक मिनद तक उसको राउंडिंग कर दिया है आउसी का राउंडिंग अधार पर तुरुन इस्ताथ हो जाता है तो भागो के नाम आगो के नाम में चलिए मैं आपको रियल एक पार्ट करम बाई करम समझाओंगा उसके बाद रिपेरिंग करूंगा शावधानी बताओंगा ध्यान से देखिएगा अगर पूरा देख लिए तो दक्का देजिए चाहने दिर मारिये तो इस करेंगे अगर अगर अच्छा अच्छाब ही के द्वारा बैट्री करंट के द्वारा आप में में इस्टार करकर आप जो समय गमाते तो बचेगा प्लस हो जाएगा यह कैसे पहचान होगा यह देखिए जैसे ट्यूपलाइट के लगते हैं इंडिकेटर लगते हैं इंडिकेटर लगते हैं इसी के माध्यम से से स्टार्टर होता हुआ जैसे आप गाली करती है ऑर करती ओष्ञति रगते हैं डोगत अगत लिगत आप जा रहता है इसी तरह इंडिन में सेलफ स्टार्टर को जब यह आंका तो यह बयां पहुए अप्ति है तो काम होती है फिर जीयो इसटार होता है तिवे अपने अस्थान पुजीक सिन पहुंचाता है यह आर मेचर है जिसमें मोटे बर्डिंग किया रहते हैं यह के द्वारा पार्ट घूमने जो भी आपका इंजन स्टार्ट करें साथ अगदें यह बेंडेक्स बेरिंग है जो कि फ्राइबील में फ्राइबील में लगे रहते हैं जिसके द्वारा इसी के द्वारा प्राइबील के गेर मुट्टा चोने के बाद एक बड़ा गेर होता है जिसके द्वारा आसानी के साथ इसमें रखने पर इस रोटेशन करता है जिसकी संख्या यह मतब्द दस सेकंड्स लेकर और सबस्था गालता है इसके वाड यह सवारी सूचंट होने के बाद यह चलते हैं इसी events लगे रहते हैं जो कि इसको अंदर लगने के बाद इतरे लगने के बाद इसमें लगने के बाद इसमेंग तरह이다 यहां पिश्की नास्ता हैज आठ आध है और हम बाकि है अर इसमें से अब आप आका- Evangel Kot से मुकी करान करने से तो चलिए मैं पर इसे दोबारा रिपिट कर दराओं कौन पाठ है देखें यह काईप है यह बैंडेक प्रिंग यह गेयर है यहाँ पर यह यह बैंडेक्स डिक्ट यह आपका आप कार्वन प्लेट है इसमें इसप्रून तो कर्वन लोगये यह आपका आरमेलशन बाड़ी है जिसका दोरा पूल भी लगया गार्वन लगया जिसके दोरा यह चीज़ है अब आपकि हमें कि मिस्थि अभी बं स के लिए इसके about पाट रेम विमारी को झांभ नाम बठाएंगे सर इसमें क्या कर्मारी थो कि अ trib junk पर बटन से द्वारा इस टार्ट होता है बटन स्टार्ट होने बाद गोम गया शाट कर गया है और यह इसने कासे होता यह है कारवन स्ट और अधिकन कार वार्ट होता है गीज जायता है इसमें इन फ्तार बल्डेगा अचा यह इस अब मर जाती है यह ये प्रिंग लगा गयाँ इस दूंग को दांके रखें के यह गया उनदेन है प्राविल में अच्छों की स्टार्ट होता है यह नंबर आपने तिवारी जी का गलत बोल दिया यह का है यह इसमें बुस्ट को लगा जाए बैरिक को नहीं लगता है बैरिंग नहीं लगता है अच्छा गया लेज़ टिका एक तर्फीज ओके लास्ट बता दीजिएगा यह यह जो कैसे कैसे जोड़ा जाता है कैसे शुरुआत कैसे जाता है लास्ट वाट पहले अधर लगा करके ने पर शुरुआत कैसे कौन कौन की करम भाई पार्ट निकालते हैं आप आप खोल कर से जाता है पहले सुरुआत उपर से खोला जाता है अच्छा हो गया है अलग हो गया है अच्छा यह बुस जो बिमारियां आती है कैसे पता लगाएंगे कि आप इसमें बुसे ही बदलना है अच्छा जाता है आप जो अच्छा जाता है इसमें पता लगाएंगे यह इस पूल सब ने पर जाएगा तो पोल में रगडेगा अच्छा फिक्समें अंग है जह आप दोस्तों अभी यह इसमें बुस्ट चैंज करेंगे हैं यह नए बुस्ट डाल रहा है उसके से डाला जाता है आपको दिखाएंगे अभी ये कटोरे में बुष डालेंगे अभी बुष हमारे सब डल गए है अभी इसमें थोड़ा राउस कर लेंगे सेंटर प्लेट से ये देख लेंगे कम्प्लिट भूम रहा है है अभी ये कटोरा चेक करेंगे गिजाए अभी फरी कर रहें है । ये आपको आईस्ता आईस्ता से करना है तो पूरा राउस करने के लिए थी फिर से गुमा पर देख ले और चाल भी देख ले के पर चाल है के नहीं है इसको निकाल के अभी यह सेंटर ब्लेट में डाल देंगी यह भी बेंटेक्स डाल ले बेंटेक्स में थोड़ा सा ग्रीश डाल दीजिए का अंदर यह भी पूरा ग्रीशिंग हो रहा है और थोड़ा से ओल भी डाल भीजिए ताकि एकदम स्मूथ अभी यह स्मूथली काम कर रहा है तो यह बीकुल प्री लेना चाहिए तो रास अभी जाम हुआ चो उसको प्री कीजिए अब यह हम लोकरिंग में डालें यह देखिए यह लोकरिंग है यह पहले जाल दीजिए बाद में इसमें तोड़ा साप कर गए स्प्रिंग डाल दीजिए यह देखिए अभी यह लोकरिंग डाल रहे हम लोग यह लोकरिंग अभी फूरा फिट करेंगे यह हो गया फिट लोक के लिए आपके पास यह देखिए पूरा एकदम साप करके रखा हुआ है वे इसमें ग्रिशिंग करेंगे अधर्मिचर में यह भी फॉर्क है फॉर्क को कैसे लगाते है वो दिखाएंगे यह एसे लगा के थोड़ा सा ग्रिश वाला कर दीजिएगा यह भी आप देख रहे हैं यह पूरा एसे डाल दीजिएगा ज्यान रखिए उल्टा न डाले यह भी चला गया है अपना यह है चेकनट चेकनट को भी थोड़ा ग्रिशिंग करके यह इदर आपको होल दिख रहा होगा उसमें डाल दीजिए इस पॉर्क तो पहले डाला होता है ना उसके अंदर यह कोल होता है इसके साथ में लगना चाहिए यह भी इसको टाइट कर लेंगे स्कुरू ड्राइवर से यह अभी रबर है इसकी बज़ा से अंदर सेल में पानी ना जाए अभी फॉर्क को चेक करके यह में कोईल और यह बोडी है कार्बन सोल्डर किया हुआ यह हम यह भी डाल रहे है यह कार्बन रोकर है उसको ऐसे कार्बन को आप अंदर डालेंगे यह अपक rookड़करा होगा है यह कार्बन अंदर डाल रहे है स्प्रिंक को खीच के आप अजूब आद में के जुक्षों है यह पूरा कार्बन पूरा जल भी सकता है अब ये वाइसल डालेंगे ये देखो ये दो वाइसल है डाल दिया अब इसमें थोड़ा सा ओइलिंग कर लेंगे अब लिंग करके ये कटोरा डालेंगे ये एक दम कटोरा डाल दिया है ये अभी हो गया फिट अरिस्ता अरिस्ता अभी ये बॉल्ट है वो डालेंगे छोटे वाले बॉल्ट उसके होते है ये वाइसल डालेंगे स्प्रिंग वाइसल लाते है और ये नॉर्मल वाइसल है ये चाकी चड़ा देंगे ये बॉल्ट को टी पाने से आप या फिर कोई भी पाने से फिट कर सकती है कि अभी वुद्धिज्दद। ये अभी हो गया फिट। गर्शन के पॉल्ट हांयी ये ये इधर में पॉल्ट लगता है बेटरी का न ग्मातल है ब्यांति और यह श्टार्टर बटन का थार होता है, श्टार्टर बटन में फावर आने से यह डबी एकदम धका ऐसे तकरती है, यह ऐसे फॉर्क में फिट कर लेंगे और यह अभी सोलो नाइट स्विच फिट कर रहे हैं, एकदम कुंप्लेटली फिट करके दोनों साइड बॉल्ट दा लेने हैं, यह भी दूसरा बॉल्ट लें, यह भी ट्रेडा करके आपको फिट करना है, यह इसका में बॉल्ट लीड है, यह प्यान रहे कि टाइट होना चाहिए, और साप होना चाहिए, पाने से कर दीजिए अच्छे से टाइट, अच्छे से टाइट कर देना है, यह चेक नट को पूरा टाइट कर देना है, ताकि यह लूस होके बार बॉल्ट ना मिखले, अगर यह बार नहीं कर जाए, तो फिर सेल जल्द भी सकता है, पिला रहे जाए तो, यह अभी ठाइट हो गया है, अभी हम गट्टोरी लोक डालेंगे, इसको आर्मिचर को थोड़ा उठा के, इसमें यह लोक आएंगे, यह भी लोक डाल दिया है, यह अभी उठा आया, अब इसके उपर कटोरी डालेंगे थोड़ा ग्रीसिंग करके डालेंगे थाकि स्मूथनेस रहे अभी यह दो बोल्ट फिट करने है अभी सब बोल्ट को एक एक करके चेक कर लेंगे कोई भी नट ढिला ना रहे बोल्ट ढिला रहे गया तो फिर दिक्कत हो सकती है शेल्फ पूरा जला भी सकता है पूरा चेक अप कर लेजिए एक बार यह हमारा सेल्फ हो गया है त्यार अभी टेस्ट के लिए डिवाइस में फिट कर रहे है यह देखिए यह अभी बोल्ट में थोड़ा बेंडे से से आगे जाएगा अभी यह देखो पूरा वर्क कर रहा है यह देखिए इसको लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए यह देखिए आपको सवधानी बत्राम सेल्फ टाटर को खोंडे सब्सक्राइब सब्सक्राइब तेमें होना चाहिए दुसरा है कपड़े का इस्तमाद रूप करें आल का इस्तिमाल करें और पाटो को फिटिंग करने इक वाड़ अग्रेशन को डायरे गराम के अन्योशार रियोश करें और यह एक से लेकर जीरो तक खोंडा शेरो करें आजीरो शेलेकर और नौ तक चाह वीडियो मकेंडी डीजाल, अलेक्रिशन, आटो मॉवाइल, आध के लिए लास्ट में एक आउंगा वीडियो को शुरू सुनते देखिए अच्छा लगत सरक्राइबर कीजिए और अपनी दोस्तों मित्रों को सेर कीजिए थैंक्यू बेरी मच्छ